इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुश्प्रभाव के लिए जिम भर करेगी। ओमना कोटिल ओरल सॉल्यूशन का इस्तेमाल केवल अनुशनसित अवधी के लिए करें। अनुशनसित से आधिक इसके उपयोग को लंबा ना करें, क्योंकि इससे दुश्प्रभाव बढ़ सकते हैं। साथ ही इस दवा को अचानक देना बंदना करें। अचा उठी कर देता है, तो बच्चे को शांथ होने दें और फिर से वही खुराग दें। ओमना कोटिल ओरल सॉल्यूशन के इस्तेमाल से जुड़े सबसे आम साइड इफेक्ट्स में भूक बढ़ना, वजन बढ़ना, बलड प्रेशब बढ़ना और व्यवहार और मूड में पर आमर्श करें। ओमना कोटिल ओरल सॉल्यूशन लेने से आपके बच्चे के लिए संक्रमन से लड़ना मुश्किल हो सकता है। डॉक्टर को बताएं कि क्या आपके बच्चे में बुखार या गले में खराश जैसे संक्रमन के कोई लक्षन दिखाई देते हैं। की दुर्बलता और गुर्दे की खराबी के पिछले प्रकरन शामिल हैं। आपके बच्चे के समग्र स्वास्थे के बारे में जानकारी रखने से मदद मिलेगी। यह आपके बच्चे के समग्र उपचार की योजना बनाने में डॉक्टर का मार्क दर्शन करेगा। पित्र विकारों का उपचार, नेफ्रोटिक सिंड्रोम का उपचार, आपके बच्चे के लिए ओमनाकोटिल ओरल सॉल्यूशन के लाब, भरकाउ स्थितियों का उपचार, ओमनाकोटिल ओरल सॉल्यूशन विभिन प्रकार की सूजन संबंदी स्थितियों जैसे अस्थमा, गंबीर अलजी प्रतिक्रिया, किशोर गठिया, योवाइटिस, अलसरटिब कोलाइटिस और क्रोहन रोग के उपचार में मदद करता है। उमनाकोटिल ओरल सोल्यूशन उन रसायनों के स्राव को रोग कर काम करता है जो प्रोस्टाग्लैंडीन और ल्यूकोट्रियन जैसे सूजन का कारण बंते हैं। ऑर्टो इम्यून स्थितीयों का उपचार ओमनाकोटिल ओरल सॉल्यूशन आन प्रत्यारोपन में उपयोगी पाया गया है और कई आटो इम्यून विकारों के उपचार में, रुमेटी इट गठिया, सिस्टमिक लूपस एर्थेमेटोसिस, सैयोजी उतक रोग, त्वचा विकार, नेफ्रोटिक सिंड्रोम, अक्यूट ओमनाकोटिल ओरल सॉल्यूशन शरीर में सफेद रक्त को शिकाउं, WBC को बढ़ाने के लिए जरूरी केमिकल मेसेंजर इंटरिल्यूकिन को निकलने से रोगता है. ऐसा करने से यह शरीर की प्रतिरक्षा प्रनाली को दबा देता है और इसे शरीर की अंप्रनालियों के विर प्रतिरक्षा प्रनाली को कमजोर कर सकती है. इसलिए आपको अपने बच्चे को ऐसे अन्य लोगों से दूर रखना चाहिए जो बीमार हैं या जिन्हें संक्रमन है. गंबीर अलजी प्रतिक्रियाओं का उपचार ओमनाकोटिल ओरल सोल्यूशन एक कोटिकोस्टरोइड है. कई अन्य लावों के अलावा, इसका उप्योग गंबीर अलजी प्रतिक्रियाओं के उपचार में किया जा सकता है. यह दबा अलजी से जुड़ी सूजन को कम करके काम करती है. यह अत्यदिक गुनकारी औशदी है इसका अधिक्तम लाब प्राप्त करने के लिए इसे अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई सटीक खुराक और अब धी मेलें. अलजी की स्थिती का उपचार जो तवचा, रक्त, आँखों, फेफरों, पेट और तंत्र का तंत्र को प्रभावित करते हैं. यह इन स्थितियों के लिए आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली की प्रतिक्रिया को कम करके काम करता है जिससे सूजन, दर्द, कुजली और अन्यालजी प्रकार की कर सकता है. क्योंकि यह दवा आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को कम जोर करती है, आपको ऐसे लोगों के पास रहने से बचना चाहिए जो बीमार हैं या जिन्हें संग्रमन है. आमवाती विकार का उपचार, ओमनाकोटिल ओरल सॉल्यूशन शरीर में सूजन पैदा करने वाले पदार्थों को निकलने से रोपता है. इसका उप्योग गठिया, यूपस, सोराइसिस, अल्सराटिव कोलाइटिस और तवचा, रक्त, आंखों, फेफडे, पेट और तंत् क्रियाओं जैसे लक्षन कम हो जाते हैं. यह दवा हमेशा लेनी चाहिए क्योंकि यह आपके लिए निर्धारित की गई है. अपने डॉक्टर की सलाह के बिना इसे लेना बंदना करें. यह अप्रिय वापसी के लक्षन पैदा कर सकता है. क्योंकि यह दवा आपकी प्रतिरक सूजन और अलजी की स्थिती जैसे एक्जिमा, एटोपिक डर्मेटाइटिस और सोरैसिस के इलाज के लिए किया जा सकता है. यह इन स्थितियों के लिए आपकी प्रतिरक्षा प्रनाली की प्रतिक्रिया को कम करके काम करता है जिससे सूजन, दर्ध, कुजली और अन्य प्रतिक्रियाओं जैसे लक्षन कम हो जाते हैं. नेत्र विकारों का उपचार, ओमनाकोटिल औरल सोल्यूशन आखों के संक्रमन के लक्षनों जैसे की लाल होना, सूजन, खुजली और आखों में पानी आने से राहत दिलाने में मदद करता है. यह दबा आखों में सूजन करने वाले कुछ रसायनों के उत्पादन को कम करके काम करती है. इससे आपको अपने दैनिक कारियों को करने में आसानी होगी. अधिक्तम लाब प्राप्त करने के लिए बताए अनुसार इसका उप्योग करें. अगर आपको एक हफ़ते के बाद भी कोई सुधार नहीं सिस्टम को दबा कर काम करता है जिससे नैफ्रोटिक सिंड्रोम में होने वाली सूजन और सूजन कम हो जाती है. यह मूत्र में प्रोटीन को कम करता है और अतिरिक तरल पदार्थ से छुटकारा पाने में भी मदद करता है, जिससे शरीर के विभिन हिस्सों में सूजन से रह तो शरीर दवा के अनुकूल होने के बाद उनके कम होने की संभावना होती है। यदि ये दुश्प्रभाव बने रहते हैं या आपके बच्चे को परिशान करते हैं तो अपने बच्चे के डॉक्टर से परामर्श करें। सबसे आम दुश्प्रभावों में शामिल हैं ओमना कोटिल के सामान्य दुश्प्रभाव, चिरचिरापन, आसान खरोंच, विकास मंदता, उपीश्वसन पत का संक्रमन, खांसी, बार-बार पेशाप करने की इच्छा होना, बालों का असामान्य विकास, मोटापा, अस्थी घनत्व में कमी, पेट की खराबी, व्यवहार परिवर्तन, मनोदशा में बदलाव, भार बढ़ना, मैं अपने बच्चे को ओमना कोटिल ओरल सॉल्यूशन कैसे दे सकता हूँ, इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अबधी में लें, उप्योग थाना में लें, बढ़ना बताई गुराक और उ झालाव, भार बताई खुराक और बताई गपने उपपने हैं, बबदा खुरा को ओमने प्यां हो अबधी में लेते सकता हैं, बताई, इस दो में हो अवारक और टहुराक यहां।